इस साल की आखरी SRK मूवी डंकी फाइनली रिलीज हो चुकी है और क्या ये मूवी वही राजकुमार हिरानी मैजिक क्रियेट कर पाती है जो हमने 3 Idiots और मुना भाई में देखा था आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि मुझे मूवी में क् अचा और क्या अंडर्मेल्विंग लगा तो अब वीडियो को एंड तक जरूर देखना जब 2023 के लिए SRK की मूवी का लाइन अप अनाउंस हुआ था तो मैं पर्सनली डंकी के लिए ही सबसे ज़्यादा एक्साइटिट था इंडियन सिनिमा के वन आफ दे बिगेस्ट एक् फैंस काफी एक्साइटिट थे इस जोड़ी को देखने के लिए और जब कल मैंने डंकी को देखा तो मेरे अंदर मूवी को लेकर थोड़े मिक्स व्यूज हैं करे मूवी की कहानी पर तो डंकी फोकस करती है एक फ्रेंड्स के ग्रूप के उपर जो की इंगलेंड जाना चा कुछ खास कामियाब नहीं होते तब जाकर उन्हें डंकी ट्रेल का यूज करना पड़ता है जो की एक इलिगल प्रेक्टिस है जिससे कॉंटिनेंट्स के बॉर्डर क्रोस करके उन्हें कंट्रीज में घुसाया जाता है अब उनकी जरनी और उनमें उसने क्या-क्या प्रोब मूवी में जोक्स है, ड्रामा है, मूवी इमोशन्स पर भी काफी हैवी रिलाई करती है जो की ट्रेड मार्क राजू हिरानी स्टाइल है और क्या ये राज कुमर सर की बेस्ट फिल्म है नहीं पर ये इतनी बुरी भी नहीं है जितना नेगिटिव क्रिटिसिजम इसे मिल र करती है, म्यूजिक के थ्रू हमें जो इमोशन्स फील करवाय जाते हैं वो सही काम करते हैं और हमें मूवी से एक इमोशनल कनेक्ट प्रवाइड करते हैं अगर मूवी की कॉमेडी की तो मूवी का फर्स्टाफ कॉमेडी हैवी था जहां की कॉमेडी मुझे ठीक ही लगी, यहां कुछ जहां पर हसी आती है और कुछ जहां पर जोक मुझे पर्सनली हसा नहीं पाए, पर कॉमेडी एक बड़ी ही सब्जेक्टिव चीज है क्योंकि मेरे थियेटर में लोग आज पस कुछ जोक्स पर जोर जोर से हस भी रहे थे, मूवी में वन लाइनर्स का भी यूस किया गया है जोकी भी मुझे हिट एंड़ी सी लगे, मूवी के स्टार्टिंग में जहां कॉमेडी काफी अच्छी चल रही थी, सेखिंड आफ में कुछ जहां पर वो थोड़ी सीली और अननेसेसरी भी लगी मुझे, फिर आये मूवी की कास्ट पर तो यहां हमें कुछ अरे मिक्स और मोटिव स्टورी को इंपॉर्टेंट पार्ट है और इनके एक्टर को इतना स्ट्रॉंग बनाती है इनके एक्टर्स की परफॉमेंस, ताप सी पन्नू का परफॉमेंस जहां फर्स्ट हाफ में थोड़ा ब्लैंड फील हो रहा था, सेकेंड हाफ में, पर उसमें वो सारी लाइम ले गए उन्होंने जो इमोशन्स कनवे करे थे उसको देखकर लोग रोने पर मजबूर हो जाएंगे उनका परफॉमेंस इतना ज्यादा शानदार था आप सुखी के करेक्टर को चीर करते हो उसके लिए फील करते हो और ये विक्की कोशल के परफॉमेंस था एस्पेशली वो कोर्ट वाला सीन शारुक खान का वो पंजाबी एक्सेंट मुझे थोड़ा एनॉइत कर रहा था पर शारुक का परफॉमेंस उसे बियेरेबल बना देता है उनके करेक्टर सो काफी मौकर मिलते है शाइन करने के और एसर के महाँ पर काफी अच्छा परफॉमेंस देकर हाडी के करेक्टर को लाइकेबल और एक ट्रस्ट वर्दी करेक्टर बनाते हैं तो ओवरॉल मैं अपने डंकी को लेकर थोट्स बताऊं तो ये कोई मसाला मूवी नहीं है तो इसमें कोई एक्शन वगेरा नहीं है मूवी एक राजकुमार हिरा सारे हैं जो कि सीधा दिल पर आकर लगते हैं जैसा राजु सर का स्टाइल भी रहा है और क्या ये राजकुमार जिरानी का बेस्ट वर्क है तो नहीं ये थ्री इडियर्स मुन्ना भाई जैसा कल्ट क्लासिक तो नहीं है पर फिर भी ये एक फैमिली एंटर्टेनर के तोर प अपने थोट्स कमेंट में मेरे साथ जरूर शेयर करना इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही अमेजिंग कॉंटेंट के लिए